प्रभु दर्शन में आपका स्वागत है। मित्रों, आत्मा से परमात्मा की आज की इस कड़ी में हम माता सीता के विषय में बात करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में पत्नी को पति की अर्धांगिनी कहा जाता है, यानी पति पत्नी का संबंध ऐसा होता है जैसे रथ के दो पहियों का आपस में होता है। पत्नी पति के हर सुख दुख की सहभागी होती है। इसी प्रकार से अयोध्या के राजकुमार श्री राम, जो कि स्वयं विष्णु के अवतार थे, उनका विवाह राजा जनक की पुत्री माता सीता के साथ संपन्न हुआ था। दोनों लोग एक सुखी जीवन व्यतीत कर रहे थे, परंतु पिता की आज्ञा का पालन करते हुए प्रभु श्री राम को वनवास के लिए जाना पड़ा। माता सीता भी पत्नी धर्म का पालन करते हुए प्रभु श्री राम के साथ वन जाने को तैयार हो गईं। प्रभु श्री राम माता सीता व भाई लक्ष्मण को साथ लेकर वन को प्रस्थान कर गए। वन में लोग शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत कर रहे थे, परंतु रावण नामक असुर ने माता सीता का हरण कर लिया, जिसके बाद माता सीता अपनी पति परायणता के साथ लंका की एक छोटी सी कुटिया अशोक वाटिका में निवास कर रही थीं। प्रभु श्री राम ने वानरों की मदद से लंका पर चढ़ाई कर दिया और माता सीता को ससम्मान अयोध्या वापस लेकर आए। अयोध्या में प्रभु श्री राम का राज्याभिषेक बड़े धूमधाम से किया गया, पर इस समाज ने भगवान तक को नहीं छोड़ा। समाज में बातें होने लगी कि माता सीता की पवित्रता भंग हो चुकी है। जब यह बात प्रभु श्री राम को ज्ञात हुई तो प्रभु बहुत आहत हुए। एक राजा के कर्तव्य का पालन करते हुए प्रभु को न चाहते हुए माता सीता को राज्य से निष्कासित करना पड़ा, जबकि वे जानते थे कि माता सीता बिल्कुल पवित्र हैं। राज्य से निष्कासित होने के बाद माता एक ऋषि के आश्रम में निवास करने लगी, जहां पर उन्होंने दो पुत्रों लव और कुश को जन्म दिया। बाद में माता सीता की जीवन लीला जब इस पृथ्वी पर संपन्न हो गई तो उन्होंने अपने आप को धरती माता की गोद में समाहित कर दिया। इस प्रकार माता सीता एक आदर्श पतिव्रता पतिपरायण नारी थी। अतः माता सीता के चरित्र का आकलन मानवीय दृष्टिकोण से करना त्रुटिपूर्ण है। आज की इस कड़ी को मित्रों यहीं समाप्त करते हैं। आत्मा से परमात्मा की ओर की इस कड़ी में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं हम लोग आत्मा से परमात्मा की एक नई कड़ी में।